नमस्कार, एनडीटीवी इंडिया के मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं मनोरंजन भारती। सबसे पहले बात करते हैं मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री kamalnath का बड़ा दावा। उन्होंने कहा है कि BJP के कई नेता मेरे संपर्क में हैं। kamalnath का कहना है कि Congress कार्यकर्ता राजी होंगे तभी इन नेताओं को पार्टी में शामिल कराया जाएगा। समंदर पटेल भी हमारे कार्यकर्ताओं की मर्जी से ही पार्टी में आए हैं। आपको बता दूं कि पिछले दिनों BJP छोड़कर Congress में कुछ नेता आए हैं। कुछ नेता ऐसे हैं जो कि पहले Congress से BJP में चले गए थे, लेकिन अब वापस Congress में आना चाहते हैं और उनको लेकर के ये बयान दिया गया है। और ये बयान इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि शायद kamalnath को लगता है कि यदि ये नेता BJP से वापस आ रहे हैं तो क्या जो पहले से मौजूद Congress के कार्यकर्ता हैं उनकी प्रतिक्रिया को देखते हुए अब ये कहा जा रहा है और मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री kamalnath ने कहा है कि यदि Congress के कार्यकर्ता हामी भरेंगे तभी BJP से आने वाले इन नेताओं को Congress में शामिल कराया जाएगा। तो ये एक बड़ा बयान है और आने वाले दिनों में जैसे ही चुनाव में होता है, आपको मालूम है कि किस तरह से चुनाव के मौसम वैज्ञानिक जिसको कहा जाता है कि जो नेता, कुछ नेता ऐसे होते हैं हर राज्य में, प्रदेश में, देश के लेवल पे भी होते हैं जिनको ये पता चल जाता है किसकी सरकार आने वाली है या किसकी सरकार जाने वाली है, वो, वो पल समझते हैं, तो वो चुनाव से पहले जो है पार्टियां बदल लेते हैं। ऐसे नेताओं को की एक लंबी फहरिस्त है और इसी के वजह से BJP के नेता का Congress में आने का सिलसिला सा एक तरह से लगा हुआ है। हाल के दिनों में कुछ विधायक BJP के उन्होंने इस्तीफा दे करके, तो जी हाँ, तो हम अपने सहयोगियों के पास चलेंगे, अनुराग द्वारी के पास चलते हैं। अनुराग है हमारे साथ, जुल्फी भी रायपुर से जुड़ गए। अनुराग, सबसे पहले आपके पास आता हूं कि ये इस बयान का क्या मतलब है कि पार्टी कार्यकर्ता कहेंगे तभी जो है हम अपने पार्टी में आने देंगे, तो क्या कोई वोटिंग होगी, कैसे पता चलेगा कि पार्टी कार्यकर्ता ने हाँ कर दिया है तो आप इन्हें शामिल करा लीजिए?
बाबा, मुझसे बेहतर आप जानते हैं कि kamalnath जिसके नाम पर हाथ रख देंगे पार्टी कार्यकर्ता उनको हाँ कर देंगे। बहरहाल आ, आ, जो आपने सही कहा, और ख़ास करके जो ग्वालियर चंबल का इलाका है, अगर आप देखेंगे बाबा, जो ज्योतिरादित्य सिंधिया का गढ़ रहा है, वहाँ से लगातार BJP के नेता, चाहे वीरेंद्र रघुवंशी हो या इसके पहले चार पांच और कद्दावर नेता हों, शुरुआत हुई थी दीपक जोशी, जो संघ के और BJP के कद्दावर नेता मुख्यमंत्री कैलाश जोशी के सुपुत्र थे और मंत्री भी रहे थे, उन्होंने जब BJP को छोड़ के Congress को ज्वाइन कर लिया, देवास से आते हैं, और उसके बाद लगातार किसी ना किसी महीने में एक या दो बड़े बड़े नेता BJP से Congress की तरफ आ रहे हैं। और मैं आपको पुख्ता तौर पर बता सकता हूं कि कम से कम चार और ऐसे मौजूदा विधायक हैं BJP के जो पाला बदलकर Congress में जाना चाह रहे हैं। और kamalnath के बयान का निहितार्थ इसी में है कि जब पार्टी कहेगी, पार्टी के कहने का मतलब है बाबा आप भी जानते हैं कि जो स्थानीय स्तर पर अगर कोई दूसरी पार्टी से किसी और पार्टी में जाता है तो जो उस पार्टी का प्रत्याशी है, उस पार्टी का उम्मीदवार है, उसकी उम्मीदों को झटका लगता है और कहीं ना कहीं कोई सबोटाज ना हो जाए, कहीं ना कोई अंदर में अंदर खाने विरोध इतना तेज़ ना हो जाए कि जीती जाती बिसात को हारना पड़े, इसलिए अंदर मंत्रणा करना ज़रूरी है। बहरहाल अभी अभी ये भी पता लगा है कि जो सीताशरण शर्मा जो पूर्व विधानसभा स्पीकर हैं, छः दफ़े के विधायक हैं और उनके भाई दो दफ़े के विधायक BJP से रहे हैं, कद्दावर नेता रहे हैं गिरजा शंकर, उन्होंने भी BJP छोड़ दी है। तो बहुत सारे ऐसे लोग, हालांकि BJP नेताओं का कहना है कि चुनाव से पहले आया राम गया राम चलता रहता है, इससे उनको बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं है। और ये भी मान के चलना पड़ेगा कि BJP में इस बार भी लगभग 30 से 40 मौजूदा विधायकों के टिकट कटेंगे।
तो
तो कहीं ना कहीं जिन उम्मीदवारों को ये पता लग रहा है बाबा कि उनकी टिकट पर शायद संदेह है, हो सकता है कि वो पार्टी पहले छोड़ना पसंद कर रहे हों।
जी, आपने सही कहा। मेरा सवाल यही था कि जिन जिन एमएलए को लग जाता है कि इस बार टिकट नहीं मिलेगा, वो दूसरी पार्टियां देखना शुरू कर देते हैं, लेकिन क्या ये Congress के लिए सिरदर्द है या कई बार बोलते हैं कि दिस इज गुड हेडेक, तो ये कैसा हेडेक है, बुरा हेडेक है या गुड हेडेक है?
देखिए बाबा, मैं तो लंबे वक्त से हेडेक की समस्या से जूझता रहा हूं और मेरा सिरदर्द डिस्प्रिन खाने से ठीक हो जाता है, लेकिन ये सिरदर्द जो BJP का है वो डिस्प्रिन खाने से ठीक होगा या नहीं, खास करके ग्वालियर चंबल से ही ये बात आती है। तो हमारे साथी मोहन बघेल जो बहुत लंबे वक्त से गुना से रिपोर्टिंग करते रहे हैं, वो आपको बताएंगे कि इस वक्त उनके इलाके में क्या हालत है। मोहन, आपके इलाके में कुछ और लोग हैं जो BJP से Congress में जाना चाह रहे हैं, दो नाव की सवारी कर रहे हो?
जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं कि अभी हाल ही का मामला आप देखिए, जैसे चूँकि प्रियंका को जो टिकट मिला है चा, पैंची चांचौड़ा को, उससे जो ममता मीना है वो खासी नाराज़ हैं और देखने में आ रहा है कि कहीं ना कहीं उनकी नाराज़गी अब BJP के तमाम और भी लीडर हैं उनको टिकट दिलाने में उनकी दिलचस्पी है। जैसे अभी एक प्रद्युमन मीना का नाम सामने आया है, एक और भी उन्होंने नाम सुझाए हैं पार्टी को लेके। तो तमाम जो BJP के अंदर के जिनको लग रहा है डर कि हमारे जो पार्टी के टिकट हैं उनको कटने का डर है, तो इस वजह से लोग अब पहले से ही अपनी जगह तलाश रहे हैं। जैसे शिवपुरी में अभी देखने में आया है, वो एक विधायक के जो अभी वीरेंद्र रघुवंशी, उन्होंने पार्टी छोड़ दी है।
वीरेंद्र रघुवंशी,
तो जो जिनको पहले से एहसास हो रहा है वो निश्चित तौर पर
पर उनके आने से Congress के समीकरण अंदरूनी तो नहीं बिगड़ेंगे?
नहीं, बिल्कुल Congress के बाकी इससे, लेकिन हाँ एक बात जरूर है कि जो पार्टी BJP को जरूर इससे नुकसान होगा कि देखने में आ रहा है कि तमाम Congress तो अपनी एक जो रणनीति है वो बना के तो काम कर ही रही है, लेकिन निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं
और BJP के कई आला नेता कह रहे हैं कि दिग्विजय सिंह को और उनके बेटे को इस बार राघवगढ़ में और आसपास ही घेरने की तैयारी चल रही है। आपको लगता है कि उनका जो अजय किला है वहां पर उनको ढहा सकती है BJP विधानसभा चुनाव में?
तमाम आप देखिए खुद जो अभी प्रदेश के मौजूदा मुख्यमंत्री हैं वो भी वहाँ से चुनाव लड़ चुके हैं और एक से एक दिग्गज वहाँ पे जाके, लेकिन ऐसा नहीं है, वहाँ की जो जनता है कहीं ना कहीं उनका किले के प्रति गहरा लगाव है और मुश्किल होगा।
तो उनको वहाँ से हराना मुश्किल होगा, मुश्किल होगा।
और चूंकि अब देखिए आप तमाम पिछले बार उन्होंने नर्मदा परिक्रमा की, इसके बाद अभी भी पूरा विजिट पूरा मध्य प्रदेश दोनों लगे हुए हैं, जयवर्धन सिंह जी भी लगे हैं और इधर दिग्विजय भी लगे हैं। तो
ये तमाम जो नेता छोड़ रहे हैं वो दो मंत्रियों के, एक ग्वालियर के प्रद्युम्न सिंह तोमर और आपके इलाके से महेंद्र सिंह सिसोदिया, इनको निशाने पर क्यों रख रहे हैं?
चूँकि कहीं ना कहीं जो है ये महाराष्ट्र से जुड़े हुए, चूँकि महल से जुड़े हुए हैं और अब चूँकि पार्टी इन्होंने बगावत करके BJP में आए हैं, तो जो BJP के जो कार्यकर्ता हैं वो इनको चूँकि अब इनकी कार्यशैली उनको नहीं भा रही है या ये नहीं कुल मिला के कंसीडर नहीं कर पा रहे हैं एक दूसरे को, तो
जुल्फी के पास जाता
दिक्कत हो रही है।
दिक्कत हो रही है, ये भी वजह हो सकती है।
तो बाबा देखिए, स्थानीय स्तर पर जैसा कि मोहन बता रहे थे, कई बार ये समस्या आती है कि आप दूसरी पार्टी से आयातित आयात करके नेता ले तो आते हैं, लेकिन उससे जो आपके स्थानीय समीकरण है वो बिगड़ जाते हैं, और यही कुछ हो रहा है कम से कम ग्वालियर चंबल संभाग में।
जी
बाबा।
जी जी अनुराग, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और, और आगे बढ़ते हैं, आपसे फिर बातचीत होती रहेगी अनुराग। और पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने ट्वीट करते हुए कहा है कि एमपी में मतदाता को सिर्फ Congress और भाजपा के बीच में ही किसी को चुनना है, बाकी सभी राजनीतिक पार्टियां अप्रासंगिक हैं। यही नहीं, दिग्विजय सिंह ने एमपी में बसपा, सपा, आम आदमी पार्टी और एआईएमआईएम की चुनावी तैयारियों पर भी निशाना साधा। साथ ही कहा कि भाजपा वादे कर भूल जाती है और चुनाव आने पर रेवड़ियां बांटती हैं, लेकिन Congress वादे निभाकर गरीब, किसान, मजदूर, मध्यम वर्ग की मदद पूरे कार्यकाल करती रहती है। तो ये दिग्विजय सिंह का बयान था। आगे बढ़ते हैं। केंद्र सरकार ने वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर के बड़ा कदम उठाते हुए पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में एक कमेटी गठित कर दी है। पूर्व राष्ट्रपति की अध्यक्षता में कमेटी कानून के सभी पहलुओं पर विचार करेगी और एक देश एक चुनाव की संभावना का पता लगाएगी। कमेटी लोगों की राय भी लेगी। वन नेशन वन इलेक्शन के विचार का मतलब है कि देश में लोकसभा और राज्यों के विधानसभा के चुनाव एक साथ कराए जाएं। आगे बढ़ते हैं, एक और बड़ी खबर है इंडिया गठबंधन को, को लेकर के। मुंबई में इंडिया गठबंधन की अलायंस की तीसरी बैठक जो है वो खत्म हो गई है। विपक्षी गठबंधन ने जो है एक तेरह लोगों का एक कमेटी की घोषणा की है, जिसमें कि शरद पवार जैसे लोग भी शामिल हैं और ये कमेटी जो है वो आपस में समन्वय का काम करेगी। किस तरह से सीट शेयरिंग हो, कहा जा रहा है कि सीट शेयरिंग के बारे में भी काफ़ी चर्चा हुई है। हालांकि आज इसकी घोषणा नहीं की गई है, लेकिन ये कहा गया है कि यदि किसी पार्टी को कुछ भी सेक्रीफाइस करना पड़े, दो कदम पीछे हटना पड़े, तो वो सीट शेयरिंग करना चाहेगी। लेकिन इंडिया गठबंधन का लक्ष्य है कि BJP के खिलाफ या एनडीए के खिलाफ विपक्ष का एक ही उम्मीदवार हो। हम हम सीधे रौनक के पास चल सकते हैं। रौनक हमारे साथ मुंबई से जुड़ गए हैं। रौनक, अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म हुई है इंडिया अलायंस की, क्या बातें निकल करके सामने आई हैं?
जी देखिए, मोटे तौर पर देखें तो जिस तरह की बॉडी लैंग्वेज यहाँ पर नेताओं के बीच में देखने को मिल रही थी, साफ तौर पर एक एजेंडा यहाँ पर देखने को मिल रहा था कि 2024 का चुनाव किसी भी सूरत में सभी जो इंडिया गठबंधन का अलायंस है वो मजबूती के साथ लड़ेंगे। यही संदेश देने की कोशिश जो है मंच पर जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई तो हर नेता की तरफ से जो अपनी बात रखी गई उसमें ये एक प्रमुख मुद्दा जो है वो देखने को मिला। दूसरा महत्वपूर्ण कि सुबह से जिस तरह की खबरें सामने निकल कर आ रही थी कि वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर केंद्र सरकार ने कमेटी गठित कर दी है, तो उसको लेकर भी आ, काफी विस्तृत जो है वो चर्चा इन इंडिया अलायंस के नेताओं के बीच में हुई है। और जो हमें सूत्र जानकारी दे रहे हैं उसके मुताबिक आ, इंडिया गठबंधन के नेताओं ने यह भी तय किया है कि जब ये मुद्दा संसद के विशेष सत्र में अगर आता है तो उसको लेकर भी फ्लोर पर इसका विरोध जो है वो किया जाएगा। मल्लिकार्जुन खड़गे जो Congress पार्टी के अध्यक्ष हैं, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि बिना विश्वास में लिए मोदी सरकार ने विशेष सत्र बुलाने का फैसला किया है, तो इस तरह से लोकतंत्र में नहीं चलता। दूसरी महत्वपूर्ण बात मैं आपको बता दूं कि चौदह लोगों की एक समन्वय कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई गई है, जिसमें शरद पवार, एम के स्टालिन जैसे बड़े नेता शामिल है, जो कि ये तय करेंगे कि जो सीटों का बंटवारा आने वाले दिनों में होना है। तीस सितंबर तक की तारीख तय की गई है कि राज्यों राज्यों में अपनी समिति गठित कर कर सीटों का बंटवारा जल्द से जल्द किया जा सके। ये इसलिए किया जा रहा है क्योंकि कई नेता ये अनुमान लगा रहे, ममता बनर्जी हो या फिर नीतीश कुमार जैसे नेता अनुमान लगा रहे कि प्रधानमंत्री मोदी या BJP की जो सरकार है वो कहीं ना कहीं लोकसभा का जो चुनाव है वो प्रीपोन करा सकती है। इसीलिए सारी तैयारियां जो है यहाँ पर मुकम्मल करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन लब्बोलुबाब ये है कि इस बैठक के बाद ये साफ दिख रहा है कि किसी भी सूरत में भले एक कदम पीछे क्यों ना आना पड़े किसी राजनीतिक दल को, लेकिन ये गठबंधन जो है सीट शेयरिंग या किसी दूसरे मसले पर नहीं टूटने वाला। ये बहुत ही मजबूती के साथ एनडीए का मुकाबला करेगा। ये संदेश मुंबई की बैठक से निकलता हुआ दिख रहा है। जी
एक छोटा सा सवाल है रौनक मेरा आपसे, आप दो दिन से, ये तीन दिन से इस चीज़ को कवर कर रहे हैं, इस इंडिया मीटिंग को, बेंगलोर की मीटिंग में कव-, मैंने कवर की थी, तो क्या आपको लगता है कि ये सारे मतभेद भुला करके ये इंडिया गठबंधन सीटों के बंटवारे तक पहुंच जाएगी?
जी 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 जी
क्योंकि आ, मेरा ये मानना है अर्थमेटिक्स तो है इनके पास, शायद केमिस्ट्री में कमी है। आपको क्या लगता है?
जी देखिए, ये निश्चित तौर पर जैसा आपने कहा कि आप बेंगलोर की बैठक में थे, पटना में भी कई पत्रकारों ने वो कवर की, लेकिन जैसे जैसे ये बैठकें आगे बढ़ रही है, जो कोऑर्डिनेशन है वो इन नेताओं में और उनकी बॉडी लैंग्वेज में, शुरुआती तौर पे जब हम शरद पवार हो, उद्धव ठाकरे, इनसे जब बात करते थे महाराष्ट्र में, तो निश्चित तौर पर थोड़ी सी झिझक उद्धव ठाकरे या शरद पवार के मन में भी रहती थी कि क्या वाकई में ये गठबंधन लंबा चलेगा, नहीं चलेगा। 2024 तक भिन्न भिन्न विचारों की पार्टियां इसमें शामिल है, लेकिन आज जो मैं देख पा रहा हूं यहां पर, मुझे निश्चित तौर पर लगता है अरविंद केजरीवाल का भी बयान और मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में जो चुनाव होने हैं वहां पर भी आम आदमी पार्टी और Congress पार्टी अलग लड़ रही है, लेकिन आज जो बयान अरविंद केजरीवाल ने दिया है प्रेस में संबोधित करते हुए, उन्होंने साफ कहा कि एक कदम पीछे हटना पड़े तो भी हम हटने के लिए तैयार है, लेकिन 2024 का जो चुनाव है वो मजबूती के साथ लड़ेंगे। विधानसभा के चुनाव में भी कुछ नेता, शरद पवार जैसे नेता जो है वो निश्चित तौर पर अरविंद केजरीवाल और Congress के बीच में बीच का रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे हैं, वहां पर भी गठबंधन हो सकता है, ऐसे चांसेस जो है आज की इस बैठक के बाद मुझे लग रहे हैं।
जी
जी।
जी रौनक, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने सही कहा, अरविंद केजरीवाल का बयान जो है कि हम एक कदम पीछे भी हट सकते हैं, वही आज के इस मीटिंग की सबसे बड़ी सफलता है, क्योंकि सबसे बड़ा पेच जो है Congress और आम आदमी पार्टी के बीच दिल्ली पंजाब में फंसा हुआ है, क्योंकि Congress को लगता है कि अरविंद केजरीवाल छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी जो है विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे और जैसा कि आप जानते हैं कि वो गुजरात और गोवा में Congress को हानि पहुंचा चुके हैं। लेकिन अब अरविंद केजरीवाल का ये कहना कि हम एक कदम पीछे हटने के लिए तैयार हैं, Congress को ने राहत की सांस ली होगी। एक चुनाव से पहले रायपुर में सियासी सरगर्मियां बढ़ने लगी हैं। ये दो दिन सियासत के लिहाज से बहुत अहम है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह दो दिन के रायपुर दौरे पर हैं। शनिवार को राज्य सरकार के खिलाफ आरोप पत्र जारी करेंगे। आज वो BJP के दिग्गज नेताओं के साथ चुनावी रणनीति बनाएंगे और दो तारीख को राहुल गांधी भी छत्तीसगढ़ में होंगे। क्या कुछ चल रहा है वहां पे, सीधे अपने सहयोगी जुल्फिकार के पास चलते हैं। आप ये तस्वीरें देख रहे हैं कि किस ढंग से आरोप पत्र बघेल खिलाफ, बघेल सरकार के खिलाफ जो है, और उधर Congress ने भी जो है इसका इसका काट ढूंढ लिया है। जुल्फिकार बताइए, काफी राजनीतिक पारा गर्म हो गया है।
बाबा बिल्कुल छत्तीसगढ़ का राजनीतिक पारा अपने चरम पर पहुंच गया है, ये कहा जा सकता है, क्योंकि चुनाव की तारीख घोषणा होने के पहले Congress हो या भारतीय जनता पार्टी, दोनों ने अपनी तैयारियां तेज कर दी हैं। जैसा कि 29 तारीख को पहली बार जब ये बात निकल कर आई कि केंद्रीय गृह मंत्री रायपुर में आएंगे और Congress सरकार के खिलाफ आरोप पत्र जारी करेंगे, तो उसको लेकर तुरंत Congress पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी की जो छत्तीसगढ़ की सरकार रही है पंद्रह साल तक और केंद्र सरकार के खिलाफ एक काला चिट्ठा तैयार किया और आज उस काले चिट्ठे को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए जारी किया गया है। तो इसमें केंद्र सरकार के 111 बिंदु हैं जिसको Congress ने सीधे तौर से आरोप लगाए हैं कि केंद्र सरकार के नौ सालों के दौरान क्या क्या हुआ है। तो सबसे पहला जो बिंदु उन्होंने रखा बाबा, वो लिखा लिखा कि अच्छे दिन कब आएंगे, और इसके बाद तमाम जो आरोप लगते रहे हैं केंद्र सरकार के, उन आरोपों को उन्होंने उसकी फहरिस्त जो है एक बुकलेट के जरिए जारी की। उसके साथ ही पंद्रह साल रमन सरकार छत्तीसगढ़ में रही है और उस दौरान जो जो घटनाक्रम हुए हैं, चाहे वो जीरम का नक्सली हमला हो या उसके अलावा नान घोटाले का मामला हो, झलिया मारी हो, इन तमाम विषयों को उन्होंने रखा। और सबसे अहम जो आखिरी में कंक्लूड किया बाबा, तो उन्होंने कंक्लूड ये किया कि आदिवासी और अनुसूचित जाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के विरोधी है भारतीय जनता पार्टी। मतलब साफ संदेश इस काले चिट्ठे के जरिए देने की कोशिश की गई है कि आदिवासी और जो यहाँ के शेड्यूल कास्ट के लोग हैं और अन्य पिछड़ा वर्ग के लोग हैं, वो Congress के साथ में हैं और Congress के साथ रहेंगे। तो ये सियासी पारे में आज काला चिट्ठा ये था। और कल के अगर घटनाक्रम की बात करें तो उसके पहले अमित शाह आज शाम को यहाँ पे पहुँच जाएंगे और एक बड़ी बैठक होगी जिसमें भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह और भाजपा के राष्ट्रीय संगठन महामंत्री बी एल संतोष और प्रदेश प्रभारी ओम माथुर और सह प्रभारी नितिन नबीन ये बैठक में शामिल होंगे और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भी रहेंगे। तो इस पर मंथन होगा क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पहली लिस्ट तो बाबा जारी कर दी है, अब दूसरी लिस्ट उन्हें जारी करनी है। तो जो पैनल आए हैं, जो नाम आए हैं, उस पर भी चर्चा हो सकती है। और इसके अलावा कल जो भारतीय जनता पार्टी आरोप पत्र जारी करने वाली है तो उस आरोप पत्र के जो बिंदु हैं, जो विषय हैं, उस पर चर्चा होगी क्योंकि उसकी तैयारी हो चुकी है और फाइनल अमित शाह उसको देखेंगे और उसको तैयार किया जाएगा। तो ये बात कही जा रही है कि वो तमाम विषय हो सकते हैं इस आरोप पत्र में जिसे भारतीय जनता पार्टी अभी कुछ दिन पहले मानसून सत्र में अविश्वास प्रस्ताव के जरिए लेकर आई थी और जो आरोप Congress की सरकार पर लगाए थे उनमें से अधिकांश विषय ये हो सकते हैं।
जी।
तो चुनाव के पहले आरोप और प्रत्यारोप का दौर शुरू हो चुका है। आरोप पत्र भाजपा कल जारी करेगी, उसके पहले Congress ने अपना तरफ से काला चिट्ठा जारी कर दिया है। तो अब इस तरीके से सियासी सरगर्मियां छत्तीसगढ़ में बहुत तेज हैं और कल एक पॉलिटिकल बिग मेगा शोर छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में होगा क्योंकि अमित शाह एक तरफ आरोप पत्र जारी कर रहे होंगे, दूसरी तरफ राहुल गांधी युवा सम्मेलन को संबोधित कर रहे होंगे और प्रदेश की जनता को और प्रदेश के युवाओं को ये बता रहे होंगे कि Congress की सरकार ने क्या किया और जब यूपीए की सरकार थी और Congress की केंद्र की सरकार में क्या थी और वर्तमान की भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाते हुए नजर आएंगे।
जी।
जी बाबा,
जुल्फी, एक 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 छोटा सा सवाल है, संक्षेप में जवाब चाहूंगा। BJP ने अपनी पहली लिस्ट दे दी है, Congress की पहली लिस्ट कब आ रही है?
Congress की पहली लिस्ट छः तारीख को आने की पूरी संभावना है, जैसा कि प्रदेश प्रभारी कुमारी शैलजा ने कहा था कि छः तारीख को जारी कर देंगे और Congress की अपनी तैयारी हो गई। ब्लॉक स्तर में जो दावेदार हैं उनके नाम आए थे, जिला स्तर पे आने के बाद पैनल लगभग तैयार कर लिया गया है और अब उसे सीईसी के पास भेजा जाना है।
जी।
जी बाबा।
जी जी जुल्फी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो जुल्फिकार जानकारी दे रहे थे कि किस तरह से छत्तीसगढ़ में और खासकर रायपुर में सियासी पारा जो है गर्म हो गया है, बड़े नेताओं के दौरे अब शुरू हो, हो गए हैं वहां पर। आगे बढ़ते हैं, केंद्र सरकार ने 18 सितंबर से लेकर 22 सितंबर के बीच पाँच दिनों के लिए संसद का विशेष सत्र बुलाया है। हालांकि कोई एजेंडा की बात नहीं कही गई है, अभी तक नहीं आई है। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने इसकी जानकारी दी है। इस सत्र का एजेंडा के बारे में कयास ही लगाए जा रहे हैं, लेकिन इतना जरूर कहा कहा जा रहा है कि जो अमृत काल के बीच जो जो ये संसद का सत्र आयोजित हुआ है उसमें विशेष रूप से चंद्रयान के की सफलता और जी ट्वेंटी, तब तक जी ट्वेंटी खत्म हो जाएगा, आठ नौ दस सितंबर को जी ट्वेंटी है, उसके बाद इस सत्र में इन दोनों विषयों पर चर्चा की जाएगी और एक आ, संसद में एक तरह से इसको रिजोल्यूशन पास किया जाएगा, संसद के दोनों सदनों से प्रस्ताव पास किया जाएगा। आपको बता दें कि ये सत्र जो है 18 तारीख को पुराने संसद भवन में शुरू होगा और इसकी समाप्ति जो है 22 सितंबर को नए संसद भवन में होगी। तो ये पुराने से लेकर के नए संसद भवन में जाएगा। कुछ बिल्स भी है वो आ सकते हैं, देखना यह है कि वो कौन-कौन से बिल्स हैं। कई तरह की बातें कही जा रही है, कही जा रही हैं और सबको इंतजार है कि इस विशेष सत्र को ले लेकर के, तो निश्चित रूप से विशेष सत्र भी होगा और काफ़ी कुछ राजनीतिक गतिविधियां लगातार होती रहेंगी। खासकर मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ की बात करें तो अभी चुनाव की घोषणा नहीं हुई है, लेकिन चुनाव की तैयारियों में सभी राजनीतिक दल जुटे हुए हैं। तो आज chunavi charcha में इतना ही, कहीं जाइएगा नहीं। मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के एनडीटीवी के इस चैनल पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।